आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। Vodafone idea, बहुत अच्छी खबर आगे आने वाले समय में पूरी की पूरी स्पेक्ट्रम फीस पे कर दी है और साथ साथ में जितने भी चार्जेस थे वो भी पे कर दिए हैं Vodafone idea ने। अब ये यहां से और तेजी से उठेगा। काफी लोगों को शंका आ रही थी कि इनके पास क्या कैश है अपनी फीस को पे करने का, सब मामला रफा दफा कर दिया है और यहां पर अच्छी खबर आ रही है कि पैसा भी आएगा अब फंडिंग के रेफरेंस में। देखिए, जो फीस और चार्जेस थे करीब 818 करोड़ रुपया, सारा का सारा दिसंबर के महीने में क्लियर कर दिया है इन्होंने। रेवेन्यू डिपार्टमेंट का, डिपार्टमेंट टेलीकॉम का कंफर्मेशन आया है। Licence fees and spectrum user charges जो 2021-22 के क्लियरेंस ड्यू थे, पेंडिंग थे, वो सब के सब इन्होंने क्लियर कर दिए हैं यहां पर। और आगे चलकर ये एनसीडी भी लॉन्च करने वाले हैं, नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर, जिससे ये अपने पोर्टफोलियो को फर्दर स्ट्रेंथन करेंगे। More for no more free lunches, जैसे रात को आपको अभी डाटा फ्री मिलता है वो तो चलेगा, बट जो डबल डाटा था दो जीबी दीजिए और दो जीबी फ्री मिलेगा, अब वो बंद कर दिया है Vodafone idea ने, क्योंकि अब कमांडेबल पोजीशन पर आ गए हैं और टैरिफ हाई से 25% जो हाइक बना है उसके चलते हुए अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी आएगी इनकी। नंबर प्रॉफिटेबल पोर्टेबिलिटी के कंप्लेन की थी जियो ने, जिसको अगर आपने कोई प्रीपेड प्लान लिया है छोटे कैटेगरी का तो उसमें आपको एसएमएस पैकेज इंक्लूड नहीं होता है। तो ये एक शिकायत की गई क्योंकि उससे फिर नंबर पोर्टेबल नहीं होगी, तो यहां पर फटकार लगाई गई इनको और कहा कि नंबर पोर्टेबल होना चाहिए, चाहे वो कोई भी पैकेज हो, आपको नंबर पोर्टेबल फीचर देना पड़ेगा। तो ये उसके हिसाब से ट्राई ने जो नंबर पोर्टेबल की बात की थी उसके ऊपर उन्होंने कहा है और इनको एनेबल करना पड़ेगा। ये थोड़ा हो सकता है इंपैक्ट आए, बट इनको अपने प्लान्स अब देखिए Vodafone idea और एयरटेल के प्लान एट पार चल रहे हैं, डेढ़ जीबी डेढ़ जीबी, बट इसमें आपका डाटा रोल ओवर रहता है वोडाफोन में, जो आप वीक में यूज नहीं कर पाएंगे वो वीकेंड पर आप उसको यूज कर सकते हैं। तो एक अच्छा कॉन्फिडेंस दिखाता है Vodafone idea का। फोर जी कैपेक्स प्लान बहुत तगड़े तरह से चल रहे हैं इनके। सीएलएसए का बिग अपग्रेड आया है, ग्रोथ बैक ऑन ट्रैक, 15% का सीएजीआर मिलेगा टेलीकॉम सेक्टर में, तो इन सेक्टर में आप बने रहिए। दो स्टॉक अगर हमें सेलेक्ट करने हैं, Vodafone idea को हमने पहले ही बताया, Bharti Airtel is stock of the year for 2022, उसका वीडियो हमने कल ही डाला था, चाहे तो आप उसको देख सकते हैं। यहां पर सीएलएसए ने कहा है कि ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस सेक्टर में रेवेन्यू ग्रोथ 15% रहेगी ईयर ऑन ईयर बेसिस। यहां पर करंटली आगे फर्दर प्रोजेक्शन भी बहुत अच्छा रहेगा। What is the impact of this one? तो हमारे हिसाब से share price will catch up, specially Vodafone Idea का, क्योंकि अभी इसमें और भारती एयरटेल में काफी गैप है इन टर्म्स ऑफ वैल्यूएशन। तो ये Vodafone idea के लिए अच्छी खबर रहेगी ओवरऑल अगर हम देखें इस तरह से इस स्टॉक के रेफरेंस में। कंट्रोल है पूरा का पूरा, डिमांड बढ़ रही है तो प्राइस हाइक कर रहे हैं। एआरपीयू 104 से बढ़कर 170 तक चला जाएगा। सीएलएसए की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें इन्होंने बताया है यहां पर कि Vodafone idea के लिए आगे के आने वाला समय बहुत अच्छा है और अभी शॉर्ट टर्म का target अभी यहां पर एक महीने के अंदर शायद 25 रुपए target ना हो जाए, ये बहुत अच्छी खबर है। और बुरी खबर ये थी कि नंबर पोर्टेबिलिटी के लिए उनको थोड़ी सी फटकार लगी है। हमारा स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, छह रुपए सत्रह पैसे के एवरेज पर हमने स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में खूब अच्छी तरह से दबा के रखा हुआ है। Five G will bring मोर अपॉर्चुनिटीज। और इकरा ने यहां पर कहा है कि इसका आगे आने वाले समय में जो ए आर पी यू एक सौ तक जाएगा, फोर जी स्टेबिलिटी आएगी तो क्वालिटी रहेगी, जिसके चलते हुए कंपनी का फाइव जी एक्सपेंशन भी बढ़िया रहेगा। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। अगले ट्रिगर पॉइंट क्या होंगे? फंड्स एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों तरह से फंडिंग आ रही है। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम्स ने जो फंड दिए हैं वो भी यहां पर फोर जी और फाइव जी के एक्सपेंशन में यूटिलाइजेशन किए जाएंगे। तो हमारे हिसाब से और 27% जो है आदित्य बिरला ग्रुप का स्टेक है वीआईएल में, और ढाई हजार करोड़ रुपए जो बैंक गारंटी की मिली है उसके चलते हुए ये अपनी फीस और कुछ पार्ट रेवेन्यू फर्दर एनहांसमेंट के लिए कर पा रहे हैं। दोस्तों छोटे और इफेक्टिव वीडियो बनाते हैं, आपको अगर अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज का अगर भाव देखिए पंद्रह रुपए तीस पैसे, इसने काफी अच्छा कंसोलिडेशन किया है, एक अपवर्ड ट्रेजेक्टरी में यहां पर एक पाथ बनाया हुआ है, देखेंगे तो आपको खुद समझ में आएगा। अगर हम चैनल बनाए इसका, ये देखिए ये चैनल अगर आप इसको देखें तो बहुत अच्छा चैनल को फॉलो किया है इसने, और अब चैनल का अगला target जैसा हमने बताया एक महीने के अंदर पच्चीस रुपए का रहेगा। माल दबा के रखिए, इसको बेचने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आपको इस stock को। बुलियंजर बैंड को फॉलो करते हैं तो बैंड का पाथ अभी भी अपवर्ड ट्रेजेक्टरी में है और बैंडविड्थ बाईस हो गई है, जो कि एक अच्छी बात है। यहां से मार्केट और ऊपर लेके जाएगा। एलिगेटर इंडिकेटर और मैकडी दोनों ही बाय सिग्नल जनरेट किए हुए हैं। तो सारे टेक्निकल पैरामीटर पर ये बहुत अच्छा बाय सिग्नल है। Please consult your financial adviser. Channel का फाइव ध्यान रखिए, और अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय।